तिजेश्वी आदव जी, मदन मोहन जहा जी, शक्ति सिंग गोहिल जी, धारे कनवर जी, अखिलेश प्रसाप सिंग जी, सुबोध कांथ सहाई जी, अजय कपूर जी, दिवेंद्र यादव जी, महिंद्र यादव जी, कैंडिडेट्स, नितु कुमारी जी, मंतन सिंग जी, विबादेवी जी, प्रकाश बीर जी, भाई और बेहनों, प्यारे कार्य करताओं, प्रस के हमारे मित्रों, आप सब का यहाँ बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं, नितिश्री के सरकार कैसी लगी आपको? मोदी जी के भाशन कैसे लगे? अच्छे लगे? उन्होंने कहा, कि बिहार के जो, हमारे सैनिक शहीद हुए, उनके सामने, प्रधान मंत्री, अपना सिर जुकाते हैं, नरेंद्र मोटी जी ने कहा, पूरा देश, पूरा देश, उनके सामने, बिहार के, शहीदों के सामने, सिर जुकाता है, मगर सवाल ये नहीं है, सवाल सिर जुकाने का नहीं है, सवाल दूसरा है, जब बिहार के, जब बिहार के, युवा सैनिक शहीद हुए, उस दिन, हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री ने क्या कहा, और क्या किया, सवाल वो है, लदाख में गया हूँ, लदाख में, हिंदुस्तान की सीमा है, और उस सीमा पे, बिहार के, उत्तर प्रदेश के, बाकी प्रदेशों के युवा, अपना खून, अपना पसीना दे कर, हिंदुस्तान की, रेका, जमीन की, रक्षा करते हैं, लदाख में ऐसी जगह है, जहां माइनस 20, 25, 30 दिगरी, सेल्सियस का टेंपरिचर है, ऐसी जगह है, जहां हमारे सेनिकों को, 10, 15 दिन, पोस्त तक पहुँचने के लिए, चलना पड़ता है, स्याचिन में, हमारे युवा, ठंड से मरते हैं, मगर वापिस नहीं आते, भूके रह जाते हैं, वापिस नहीं आते, उन्होंने, अजादी के दिन से, तिबके बाद, हिंदुस्तान की, सीमा की रक्षा की, सवाल ये है, कि जब चाएना की सेना ने, हमारे बीज सेनेकों को मारा शहीद किया, और हमारी जमीन ली, भाई और बहनों, बारा सौ किलोमेटर, हिंदुस्तान की जमीन, चाएना ने ली है, चाएना की सेना, हिंदुस्तान के अंदर है, सवाल ये है, कि जब चाएना, हमारी जमीन के अंदर आए, तो हमारी प्रधान मंत्री ने, हमारे वीरों का अपमान करते हुए, ये क्यूं बोला, कि हिंदुस्तान के अंदर, कोई नहीं आया, सवाल भाईयों और बैनों ये है, आज कहते हैं, मैं सिर जुकाता हूँ, मगर, हिंदुस्तान की सेना का अपमान, नरेंदर मोदी ने किया, जब उन्होंने देश को जूट बोला, कि चाएना का कोई भी सेनक, हिंदुस्तान के अंदर नहीं आया, सवाल ये है, नरेंदर मोदी जी, ये चाएना के सेनक, जो हिंदुस्तान के अंदर बैठे हैं, इनको आप बाहर कब निकालोगे, सवाल ये है, आप सिर जुकाने की बात मत कीजिए, आप हमारे वीर सेनकों को ये बताएए, कि चाएना को आप हिंदुस्तान से कब बाहर बेकोगे, ये बताएए, और यहां आकर, उटे सीदे जूट मत बोलिए, यहां बिहारियों को जूट मत बोलिए, आप बिहारियों को ये समझाएए, कि आपने उनको रोजगार कितना दिया और कब, पिछले चुनाओं मैं बोला तो, दो करो और युबाओं को रोजगार दूँगा, मिला, किसी को मिला, जीरो, आते हैं, कहते हैं, किसानों के सामने मैं सिर जुकाता हूँ, सेना के सामने मैं सिर जुकाता हूँ, मजदूरों के सामने मैं सिर जुकाता हूँ, छोटे भी अपारियों के सामने मैं सिर जुकाता हूँ, और दूसरे, घर जाते हैं, और अमबानी, और अदानी का काम करते हैं, भाशन आपको देंगे सिर्छ भुखाएंगे आपके सामने मगर जब काम करने का समय आएगा तो फिर काम किसी और का करेंगे नोट बंदी की फाइदा हुआ आपको आप दैंक के सामने खड़े हुए न एसी दूप में खड़े थे न बारिश में खड़े थे न आपने अपना पैसा बैंक में डाला डाला ठीक है पैसा कहां गया आपका पैसा कहां गया हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों के जेब में अंदर आप से कहा काले धन के खिलाब लड़ाई क्या अधानी जी बैंक के सामने खड़े थे क्या अंबानी जी बैंक के सामने खड़े दिखे आपको नहीं वो इसी कमरे में आपका पैसा छीना और उनका कर्जा माद किया हमारी सरकार्ती सत्तर हजार करोर रुपए किसानों का कर्जा माद किया था पंजाब में हमारी सरकार पंजाब में किसानों का कर्जा माद किया मध्यप्रदेश में सरकार बनी मध्यप्रदेश में कर्जा माद किया चत्तिस गर्ण में कर्जा माद किया नोट बंदी पे नहीं रुके उसके बाद GST लागू की सब चोटे वियापारिकों खतम कर दिया किसके लिए हिंदुस्तान के सबसे बड़े अमीर लोगों के लिए बाई और बेनों आप समझो रास्ता साफ किया जा रहा है अमबानी और अधानी के लिए नरेंद्र मोदी रास्ता साफ कर रहा है किसानों को मजदूरों को परे कर रहा है चोटे दुकानदारों को परे कर रहा है आने वाले समय में आपका पूरा पूरा धन हिंदुस्तान के दो तीन पुझे पतियों के हाथ में हो जाएगा आपके खेत आपसे छीन लिये जाएंगे और इनके हाथ चले जाएंगे तीन नए कानून बनाए हैं किसानों पर आक्रमन करने के तीन नए कानून बनाए बिहार में नोने पहले कर दिया था अब ये पूरे देश में कर रहे हैं कि अब यह पूरे देश में कर रहे हैं कि यहां पे इनोंने मंडी खतम की कि MSP खतम की अब यह पूरे देश में मंडियों को MSP को खतम कर रहे हैं कि लाकों लोगों को धन्यवाद लाकों लोगों को बेरोजगार करने जा रहे और जहां भी जाते हैं आपसे जुट बूलते हैं हंदुस्ताइन की जमीन किसी ने नहीं ली लाकों लोगों को मैंने रोजगार दिया किसानों के साथ प्रणानबन्तुर हूँ ख़डा हूँ मगर काम सिरफ उन दो लोगों को होता है एरपोर्ट रेलवे लाइन आपके खेट माइन्स जो भी उनको चाहिए नरेंद्र मोधी देता है आप लोग देखते रहे जाते हो अब आपके हाथ में चाबी है अब नरेंद्र मोधी जी के हाथ में नितीज जी के हाथ में चाबी नहीं है अब चाबी आपके हाथ में जो निन्ने आप लोगे वो बिहार में होने जा रहा है और अब इनको हराना है बिहार के लिए बिहार की विकास की सरकार बिहार के किसानों की मजदूरों की सरकार अब बिहार में लानी है कुरोना हुआ नरेंद्र मोधी जी ने कहा 22 दिन में लड़ाई जीती जाएगी बिहार के सब मजदूरों को दिल्ली से बाकी प्रदेशों से भगा कर भगा कर बिहार बेजा जब पैदल आए जब आप पैदल आ रहे थे जब आप भूके थे जब आप प्यासे थे तो नरेंद्र मोधी क्या कह रहे थे नरेंद्र मोधी जी ने आपकी मदद की बिहार के मजदूरों की मदद की मजदूरों के समने सर सर जुकाते है मगर जब समय आता है तो मदद नहीं करते आप भूके प्यासे मरे आप हजारों किलोमेटर चले नरेंद्र मोदी जी ने आपको ट्रेन नहीं दी बस नहीं दी नरेंद्र मोदी ने आपसे कहा भूके हो तो क्या हुआ प्यासे हो तो क्या हुआ हजारों किलोमेटर चलो अब बिहार की ओर चलो मर जाओ उपिस जाओ मुझे कोई फरक नहीं पड़ता यह सच्चाई है भाई और बहनो सच्चाई है आपको पहचाननी पड़ेगी क्योंकि जब आप सच्चाई पहचानोगे तब ही यह देश और यह प्रदेश आगे बढ़ेगा और मुझे में पूरा भरोसा है कि इस बार इस बार बिहार सच्चाई को पहचानने जा रहा है इस बार बिहार नरें रमोदी को नितीश कुमार को जवाब देने जा रहा है सही जवाब इस बार मिलेगा नरें रमोदी को आप दूर दूर से आए इसके लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद कॉंग्रेस पार्टी और गटबंधन के हमारे जो केंडिडेट्स हैं उनका पूरा समर्थन कीजिए उनको जिताईए और बिहार में एक नई सरकार लाईए बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद बहुत दूरा पक्रशक्र दीज़क माले बहुत अबի। रasınaवर कॉंग्रेस त内क उला नहीं रहुत बहुत बहुत जोले जिए अपके बखने सब्सक्राइब जोले जिए हम तो लो गैसी देशादे तुनने बड़कर किये खिपादे जोले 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 जिए खिपादे जोले तुनने बड़कर किये खिपादे